बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Emaan Fatima के चैनल में welcome कहती हूँ आपको। मैं हूँ Emaan Fatima और आज मैं आपके पास मीज़ान एक्सप्रेस अकाउंट की सीरीज़ का दूसरा अकाउंट लेकर आई हूँ जो कि मीज़ान Express Saving Account है। Just like current account saving account है ये, ठीक है। सारी फैसिलिटीज़ उसी तरह से हैं, ठीक है। वही है कि इसके अंदर क्या होगा कि विद इन कंट्री आप जो हैं वो डिपॉजिट करा सकते हैं, आपके अमाउंट में पैसे आ सकते हैं, बाहर की कंट्री से इसमें पैसे नहीं आ सकते, ठीक है। सिंपल सी एन आई सी पे आपका ये अकाउंट खुल जाएगा। और इसके अलावा क्या है कि किसी किस्म का विद होल्डिंग टैक्स जो है वो इस पर नहीं होगा, आप जितनी भी अमाउंट विड्रॉ कराएं, ठीक है। अच्छा, एक ये चीज़ हो गई। और उसके बाद वो क्या कह रहे हैं कि सी एन आई सी भी आपका खुल जाएगा और पी के आर करेंसी में ओपन होगा, ठीक है। और आउटवर्ड बाहर के मुल्क से इसके अंदर किसी भी किस्म की रेमिटेंस जो है वो अलाउड नहीं है, ठीक है। किसी किस्म का क्रेडिट आप इसके अंदर नहीं कर सकते हैं, सिर्फ होम रेमिटेंस जो है वो इसके अंदर आ सकती है। दूसरे जगहों से अगर आपने पैसे मंगाने हैं तो आप इस अंदर मंगा सकते हैं और कर सकते हैं, डिपॉजिट नहीं होगा, ठीक है। सिर्फ़ और सिर्फ क्या होगी, होम रेमिटेंस इसके अंदर दूसरी जगह से आ सकती है। इसके अलावा क्या है कि डेबिट कार्ड इसके ऊपर इशू होगा जो कि सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो पेपाक डेबिट कार्ड होगा, पाकिस्तान में ही वो चल सकता है। अच्छा, क्योंकि Saving Account है तो ऑब्वियसली आपको प्रॉफिट भी मिलेगा इस पर। जो प्रॉफिट मिलेगा वो होगा डेली बेसिस पे, ठीक है। डेली बेसिस पे कैलकुलेट होगा, मंथली बेसिस पे आपको वो कैलकुलेट जो है वो आपके अकाउंट में आ जाएगा, ठीक है। फ्री चेकबुक की फैसिलिटी इस पे आपको मिलेगी, पे ऑर्डर फ्री मिलेंगे आपको, इंटरनेट बैंकिंग फ्री है, ठीक है। विड्रॉल पे किसी किस्म की रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप इससे ज़्यादा अमाउंट नहीं निकलवा सकते, ठीक है। ऑनलाइन जो है वो आपकी फ्री होगी, ठीक है। सिंपल क्या है कि प्रॉफिट पेमेंट जो है वो आपकी मुदारबा बेस्ड प्रिंसिपल पे होगी, ठीक है। बैंक जो है वो उसको आगे हलाल इन्वेस्टमेंट्स करेगा आपके फ़ंड्स को लेके, और उसके बाद जो भी प्रॉफिट उस पर मिलेगा वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये था इसका Saving Account, ठीक है। और प्रॉफिट शेयरिंग रेशो मैं आपको बता चुकी हूँ कि वो एज़ पर प्रिंसिपल्स होगी, ठीक है। ग्रॉस इनकम जो भी होगी फिफ्टी परसेंट बैंक की होगी, फिफ्टी परसेंट जो है वो कस्टमर की होगी, ठीक है। सो I hope आपको मेरी ये वीडियो समझ आ गई होगी। अकाउंट उसी तरह आप ओपन करेंगे, सिंपल जाएंगे वेबसाइट पे, वहाँ से उसका फॉर्म डाउनलोड करेंगे, उसको फिल करेंगे। अगर किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप उसी फॉर्म को अपने कांटेक्ट कर सकते हैं, इनकी हेल्पलाइन पे, वो आपको गाइड कर देंगे और आप इस तरह से फॉर्म फिल कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप ब्रांच विज़िट कर सकते हैं, नियर ब्रांच विज़िट करेंगे और वहाँ पर क्या होगा कि वो आपका सारा फॉर्म चेक कर लेंगे, सारे डॉक्यूमेंट्स चेक कर लेंगे, आपकी बायोमेट्रिक होगी और आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा, ठीक है। Thank you so much. I hope आपको मेरी ये वीडियो भी पसंद आई होगी। प्लीज़ मेरे चैनल को जो है वो आप बस सब्सक्राइब कर दिया करें, ठीक है। मुझे इससे बहुत अप्रिसिएशन मिलती है। और अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह मैं आऊँगी आपके पास मज़ीद न्यू वीडियोस लेके। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।